हेलो एवरीवन, सिरके में प्याज और हरी मिर्च को कैसे डालें? डालने का तरीका है बहुत ही आसान और पेट की सारी बीमारियों को आप दूर कर सकते हैं इस सिरके की हरी मिर्च और प्याज को खा करके। अगर आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है, पेट भारी रहता है और आपका खाना जल्दी से हजम नहीं होता है तो आप ये सिरके की हरी मिर्च और प्याज आप रोटी के साथ खाएँगे तो ये बेहद स्वादिष्ट लगेगी और आपके पेट को भी बिल्कुल ठीक रखेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप दो रोटी की आपको भूख है तो आप दो की जगह चार खाएँगे, क्योंकि ये सिरके की जो मिर्च है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं। और सिरके में इस तरह से आप हरी मिर्च डालेंगे, ये मोटी मिर्च डालते हैं तो ये खाने में इतनी ज़्यादा चरचरी भी नहीं लगती है, क्योंकि हम इसको मिर्च को एक पूरी मिर्च को रोटी के साथ खा लेते हैं। अगर आप ज़्यादा बारीक मिर्च डालते हैं वो बहुत ही ज़्यादा चरचरी होती है और खाई नहीं जाती है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप सिरके में हरी मिर्च डालें तो ये मोटे वाली मिर्च डालें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इनमें ज़्यादा तीखापन भी नहीं होता है। और आप रेस्टोरेंट वगैरह में देखते होंगे प्याज वाले सिरका की आपने खाई होगी, बिल्कुल उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट इस प्याज वाली सिरके का आता है। अगर आप घर पर बना ये प्याज सिरके में डाल करके खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप जो भी खाना खाएँगे आपका स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। अगर आपको किसी चीज़ की कोई चीज़ जैसे टेस्टी नहीं लग रही है, कोई सब्ज़ी अच्छी नहीं लग रही है, आप ये सिरके वाली प्याज और मिर्च उसके साथ खाएँगे तो आपको कोई भी सब्ज़ी टेस्टी लगेगी। तो आपको इसको डालना कैसे है, इसको मैं आपको तरीका बताऊँगी। तो आपको एक कंटेनर ले लेना है, किसी भी तरह का आप प्लास्टिक का ले सकते हैं, कांच का ले सकते हैं, और इस कंटेनर में आपको सिरका डाल देना है। तो ये सिरका मैंने घर पर ही बनाया था, गन्ने का रस का बनाया था, तो आपको इसकी वीडियो में मैं जल्दी आपको वीडियो ये डाल दूँगी और आप देख लेना सिरका बनाने का तरीका। इस सिरके को बना करके मैंने अच्छे से छान लिया है और ये मैंने इसमें एक डब्बे में आधा डब्बे के करीब सिरका डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, ये जो घर का बना हुआ सिरका होता है बहुत ही टेस्टी होता है और इसमें से जो खुशबू आती है बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये मैंने इसमें थोड़ा सा सिरका और डाल दिया है, क्योंकि जो ये हरी मिर्च है ये बहुत ज़्यादा मात्रा में है, इसलिए मैंने कि कभी सिरका कम ना पड़ जाए, इसलिए मैंने थोड़ा सा सिरका डब्बे में और डाल दिया है। तो जैसे आप इसमें हरी मिर्च डालेंगे या फिर प्याज डालेंगे तो इनको डालने से पहले फ्रेंड्स हमें सिरके में एक चम्मच नमक डालना होता है, क्योंकि नमक डाल करके अगर हम सिरके में ये हरी मिर्च वगैरह डालते हैं बहुत ही टेस्टी, एकदम बहुत ही अच्छी मिर्च लगती है। तो ये मैंने आधी चम्मच के करीब सफ़ेद नमक लिया है और नमक को इसमें डाल करके अच्छे से मिला लेंगे।
और इससे फ्रेंड्स हमारा जो ये सिरका है जल्दी से ख़राब भी नहीं होता है। जैसे ही हरी मिर्च और प्याज ख़त्म हो जाती है सिरके में से तो हम इसी सिरके में दोबारा से हरी मिर्च डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और सिरका भी बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो ऐसे हमें प्याज के छोटे छोटे पीस कर लेने हैं, जैसे आपको पसंद है आप पूरे साबुत प्याज भी इसमें डाल सकते हैं। क्योंकि अगर आपके छोटे साइज़ के प्याज हैं तो आप उनको बीच में से न काटें, आप उन्हें साबुत भी डाल सकते हैं। लेकिन मेरे पास ये बड़े साइज़ के प्याज थे तो मैंने इनके छोटे पीस कर लिए हैं। इस तरह से फ्रेंड्स आपको इस सिरके के अंदर सारी प्याज डाल देनी है और प्याज को डाल करके आपको इसके अंदर हरी मिर्च डालनी है। और इसे डाल करके आपको ढक्कन बंद करके रख देना है किसी जगह पर और आपको अगले दिन से ही इसका इस्तेमाल कर देना शुरू कर देना है। क्योंकि एक दिन अगर आप ये भीगे रह गए तो अगले दिन से ही आप इसको खाना स्टार्ट करेंगे तो इसके अंदर जो सिरका है अच्छे से भर जाएगा। हरी मिर्च को कभी भी आप ऐसे मत डालें, इसको बीच में से काट करके डालेंगे तो इसके अंदर जो सिरका है अच्छे तक तरह से भर जाता है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और फ्रेंड्स आपके पेट की सारी बीमारियों को ये दूर करता है। पेट में भारीपन रहता है, खाना जल्दी से हजम नहीं होता है क्योंकि बहुत सौ को बहुत ज़्यादा गैस बनती है खाना खाने के बाद। तो अगर आप इस सिरके की हरी मिर्च और प्याज को खाएँगे तो आपके पेट में गैस की समस्या नहीं रहेगी और न ही पेट में खाना खाने के बाद भारीपन होगा और आपका जो पेट है बिल्कुल अच्छा रहेगा, लीवर भी अच्छा रहेगा क्योंकि लीवर से संबंधित सारी बीमारियों को ये सिरका दूर कर देता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स देखिएगा, मैंने सारी जो मिर्च हैं हम इस डब्बे के अंदर डाल दी हैं और जब बाकी की मिर्च बची हुई है उन्हें हम इन बाद में डाल देंगे। तो बाकी की मिर्च आप फ्रिज वगैरह में रख सकते हैं। जब ये मिर्च ख़त्म हो जाएँगी तो आप ये बाकी की मिर्च भी इसके अंदर डाल सकते हैं और इसका ढक्कन लगा करके आप अगले ही दिन से इसको खाना स्टार्ट कर सकते हैं। और देखिएगा फ्रेंड्स, आपकी ये भूख को भी बढ़ाता है क्योंकि बहुत सौ को भूख न लगने की समस्या रहती है। और अगर आप सिरके की मिर्च खाएँगे तो आपकी भूख भी बढ़ेगी और आप दो की जगह चार रोटी खाएँगे क्योंकि सिरके की मिर्च से अगर आप रोटी खाते हैं, कोई भी सब्जी हो, खाना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब मिलती हूँ अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।